आजाद हिंदुस्तान लाइव सच के सार दोनों अधिकारी द्वय ने आवश्यक बैठक लेकर समस्या से रूबरू हुए दरसल खरगोन जिले के बढ़वा में जिला कलेक्टर अनुगरह पी का प्रथम नगर आगमन हुआ इस दुरान समस्थ प्रशासने का मला मुस्ताइब नजर आया जिनके मांधियम से कलेक्टर मैडम ने पहले सनावश शेत्र के शास्की इस्पताल का दौरा किया जिसके बाद बढ़वाज जन्पत सभाकक्ष में आवश्यक बैठक ली गई जहां सभी विबाग के अधिकारी और कॉंग्रेस विधाक सचिन बिरला भाजपा नगर मंडल अधिक्ष चंदरपाल सिंग्तोमर सहित समीती सदस्य उपसित हुए जिन्होंने कोरुना काल के तहित नगर में लगे लॉकडाउन के कारण नगरवासियों और व्यापारियों को होने वाली समस्या से अवगत करवाया जुरान निलेश रोकडिया ने एसपी श्री चोहान को कहा कि हमारे शेत्र में अभी फसल की बूनी की जा रही है जबकि लॉकडाउन के कारण कई किसान ग्रामेंट शेत्रों से आ रहे हैं ऐसे किसानों पर पलिस चालानी का रिवाई कर रही है इस विशे को संग्यान में लेकर किवल शहर में बिना काम से घूमने वालों पर चालानी का रिवाई की जाए जबकि महीम ठाकूर ने कहा कि वैक्सिनिशन के लिए स्लोट बुक करना पड़ रहा है जो वर्तमान वे वैक्सिन की आवक्य अनुरूप युवा वर्क को कठीनाई हो रही है वहीं बाहरी शेत्र में से कई 18 प्लस के व्यक्ति बढ़वा सेंटर पर आ रहे हैं ऐसी स्थी को देखते हुए ब्लॉकस्तर पर ही स्लोट बुकिंग का प्रावधान कर बाहरी शेत्रों से आने वालों को उनके ही शेत्र में वैक्सिनिशन की आ जाए आपको बता दे कलेक्टर मेडम ने बैठक के बाद शास्की अस्पिताल का निरेक्शन किया जहां विवस्ता के अनुरूप उन्होंने इस्थानी श्वासविभाग और राजसवे विभाग की कारिशेली की प्रेशन सा की इस मौक्य पर शास्की एस्पताल में कलेक्टर मेडम की उपसिती में सेवा भारती स्वयम सेवक की पहल और समास सेवियों के सहयोग से बने दो आईसी उकक्ष का शुभारम संग के श्रीमान गोरेलाल जी बार्चे की द्वारा की आ गया जबकि जन परतिनी द्वारा बताई गई इस थमस्या का जल्द निराकरन करने का आश्वासल कलेक्टर मेडम द्वारा दिया गया बलवासे चीफ एंडिटर नवरतनमल जैन के साथ सिती रिपोर्टर विकास पवार की रिपोर्ट लोग अपने जहा पर ही आइसोलेट हो जाना चाहिए और उनको इलाज के लिए हम किट्स पी प्रोवाइड तरा रहे हैं अगर किसी का जो है तोड़ा ज्यादा सीरियस हो रही है उनको जो है हम सीची सेंटर या डी है जो है रफर करना है और उसी का सर्वे चल रही है इसमे क्या होगा अगरे 15 दिन में हमारा केसे जो है एकदम गीर होने के संबावना है हमने अभी ग्राम पंचायत को यह टार्गेट दे रहे हार ग्राम पंचायत उनका जो पॉसिट्व केसे तो स्सपेक्टेड केसे उसको जीरो करेंगे जनता कर्फ्यू लागू करना है मैं इसमे कोई भी प्रॉब्लम है समस्या है राशन चाहिए जो है अन्य कोई समस्या है हम हमारा एस्टीम से तदका संफर करा सकते हैं मैं इसमें आक्सीजन ऑक्सीजन जो ग्रों कर देखा है एक्सरें जितने भी जान चाहिए एक्सरे हैं सियार सिस्टम है ब्लट जो है टेस्ट करने के लिए मेशिन से यह भी जो है हमने सभी ब्लॉक लेवल होस्पिटल को उगलब्द करा रहें उसका प्लानिंग हो चुका है उसके और प्लेस हो चुके हैं उसके साथ-साथ आप देख रहे हैं सभी जहां ऑक्सीजन प्लांस भी लगा रहे हैं जिससे क्या बवीशे में भी जैसे वाकी सारे चीज़ते मेटरिटी हैं यह ट्रॉमा है और अन्य कोई सर्जरी दे उसको भी उस हो जाएगी तो उसमें जो है निविदा हमको विदायक ने दी अगर जोड रहे हैं तो निविदा जो हैं को करना प इल भी दी जाएगी अभी जो है कुछी चूट अंगले हफते से मिलना चालू होगी महर अभी में आखरी तक जो है लॉक्डाउन चालू रहे हैं हमारा डिस्ट्रिक में खुल नो केसस निकले हैं उन लोगों को अभी स्थिती स्टेबल है और उनका इलाज चल रही है में सनावाद में कुछ अस्पतालों को लेगा अनी मित्ता पाई जारे उस पर आपकी तरफ से क्या कारवाई कर रहे हैं से में वहरा नोटिस भी दिये हैं होस्पिटल्स को उनका ऑक्सिजन की बिल्स वहरा तोड़ा ज्यादा दिख रही है तो हमने अभी का जो है नोटिस कर दिये हैं उनका जवाब के बास जो है कारवाई कर रहे हैं